परिचय बच्चो किसी पौधे का जो हिस्सा हमें आकरशित करता है वो होता है उसके फूल खिले हुए फूल हमें बेहत खुश कर देते हैं ये हमारे जीवन को रंगों से भर देते हैं जिस तरह फूलों के बहुत सारे प्रकार होते हैं उसी तरह पत्तियां भी बहुत किस्म की होती हैं अलग-अलग रूपों और आकारों वाली पत्तियां और फूलों को देखकर बहुत अच्छा लगता है इस पार्ट में हम और ज्यादा विस्तार से पत्तियों और फूलों के बारे में जानेंगे उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे किसी पत्ति की सनचना को समझना वाश पौथ सर्जन की व्याख्या करना प्रकाश संशलेशन की व्याख्या करना किसी फूल की सनचना को समझना किसी पत्ति की सनरचना पत्ती एक समतल और हरी सनचना होती है, जो तने से जुड़ी रहती है, जिस अंग के जरिये पत्ती तने से जुड़ी होती है, उसे पैटियोल या वरिंत कहते हैं पत्ती के पत्तले, सम्तल और चौड हिस्से को लैमिना यानी पतल कहते हैं पतल हरे रंग का होता है पत्ती के बीच में जो मोटी सी रेखा होती है उसे मद्धे शिरा कहते हैं मद्धे शिरा से जो पदली पदली रेखाएं बाहर की ओर जा रही होती हैं, उन्हें शिराएं कहते हैं, किसी पत्ती पर शिराओं का जो क्रम होता है, उसे शिराविन्यास कहते हैं। जब ये शिराएं मद्धे शिरा से बाहर की ओर निकल रही होती हैं, तो इस शिराविन्यास को जालिका रूपी शिराविन्यास कहते हैं। इस तरह का शिराविन्यास आमतौर पर घास की पत्ती में मिलता है। वाजबोस सर्जन पत्ती का महिदपून काम होता है, गर्मियों में पौधे को ठंडा रखना। ये काम वाजबोस सर्जन के जरिये होता है। वाशपो सर्जन वह प्रक्रिया है जिसके जरीए पानी के कंण किसी पौधे की पत्तियों और तने से भाप के रूप में वायू मंडल में पहुँशते हैं। पत्तियों के निचले हिस्से में स्टुमेटा नामक छोटे चिद्र होते हैं, जो वाशपो सर्जन की प्रक्रिया को आसान बनाते हैं। प्रकाश संशलेशन जानवरों और इंसानों की तरहा पौधों को भी जिन्दा रहने के लिए आहार की जरूरत होती है। लेकिन जानवरों और इंसानों के विप्रीत पौधे प्रकाश संशलेशन के जरूरे खुद अपना आहार बना सकते हैं। यह प्रक्रिया पौधे की पत्तियों में होती है। इस प्रक्रिया में किसी पौधे की पत्तियां धूप से उर्जा लेकर हवा में मौजूद कार्बन डाय ओक्साइट को और मिट्टी से लिए गए पानी को गुलुकूस में बदलती हैं। पत्तियां इस तरह जो आहार बनाती हैं उसे फिर पौधे के अलग-अलग हिस्सों में भेज दिया जाता है। उन्हें फूड फैक्ट्री भी कहा जाता है। क्लोरोप्लास्ट का रंग हरा होता है। उन्हें अपना रंग क्लोरोफिल नामक एक रंजक से मिलता है। क्लोरोफिल पत्तियों को अपना आहार बनाने में मदद करता है। फूल हमें अपने चारों और फूल नसराते हैं बालकनी में, पार्कों में, गलियारों में अलग-अलग रूप रंग के फूल हमारे दिलों को खुशी से भर देते हैं फूलों के रूप आकार कैसे भी हों वो हमें तरो तासा कर देते हैं फूल चाहे बड़े हों या छोटे, लाल हों या नीले, सभी का विन्यास एक साही होता है फूल के बाहरी हिस्से को कैलिक्स यानि कार्णिका कहते हैं इसमें बाहरी दलों जैसी हरी पत्तियां होती हैं फूल के अंदरोनी हिस्से को कोरुला यानि दल पुंज कहते हैं पंखुडियां पूलिनेटर यानी परागन करने वाले जीवों को फूलों की ओर आकर्शित करती हैं। इस तंतु के ऊपर दो थेलियां होती हैं, जिन में पराग होता है। इन थेलियों को एंथर्स यानी परागोश कहते हैं। फूल के मादा भाग को पिस्टिल यानी स्त्री केसर कहते हैं। ये फूल का सबसे अंदरोनी हिस्सा होता है। स्त्री केसर के तीन भाग होते हैं वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय वर्तिकाग्र स्त्री केसर के उपरी हिस्से में मौजूद चिपचिपी सतह होती है जो पराग को पकड़ कर रखती है वर्तिका नली जैसी एक सनचना होती है, जो वर्तिकाग्र को थाम कर रखती है वर्तिका अंडाशे तक जाती है, जहां ओव्यूल्स यानी बीजांड होते हैं सारांश आईए हमने जूखु सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं जिस चीज के जरीए कोई पत्ती तने से जुड़ी होती है, उसे पैटियोले या वरिंत कहते हैं पत्ती के पत्ले समतल और चौड़े हिस्से को पतल कहते हैं प्रकाश संचिलेशन वह परक्रिया है, जिसके जरीए किसी पौधे की पत्तियां धूप से उर्चा लेकर हवा में मौजूद कार्बन डायॉकसाइट को और मिट्टी से लिए गए पानी को गुलुकोज में पतलती हैं ट्रांसपाइरेशन यानि वाश पौस सर्जन वह प्रक्रिया है, जिसमें पानी के कर्ण किसी पौधे की पत्तियों और तने से भाब बन कर उड़ते हैं और वायू मंडल में पहुँशते हैं फूल के बाहरी हिस्से को कैलिक्स या कर्णिका कहते हैं फूल के भीतरी हिस्से को कोरोला यानि दलपुंच कहते हैं फूल के नरभाग को पुंकेसर कहते हैं फूल के स्त्रीभाग को पिस्टिल यानि स्त्रीकेसर कहते हैं